तो चलो इस क्वेश्चन को देखो प्यारे बच्चों, इसमें क्या कहा जा रहा है कि अगर देखो energy of a unknown electromagnetic wave, we don't know about it, unknown electromagnetic wave है, उसकी एनर्जी यहाँ पे दी हुई है 15 यहाँ से किलो वोल्ट है, तो 15 किलो वोल्ट 15 टू 10 की पावर 3 इलेक्ट्रॉन वोल्ट यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है ना, एनर्जी। अब जो है आ, हमें उसकी स्पेक्ट्रम जो होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक किस पार्ट में बिलोंग करेगा उसके लिए तुम्हें उसकी लैम्डा निकालनी पड़ेगी। लैम्डा निकालने के लिए हमें फोटॉन की एनर्जी पता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव फोटॉन है एच न्यू और एच सी अपान लैम्डा। तो जो लैम्डा होता है वो ई अपान जो लैम्डा आ जाएगा वो आ जाएगा एच सी अपान ई। तो जो एच सी की जो वैल्यू है यहाँ पर आप देख रहे हो, एच सी की वैल्यू जब नए यहाँ पर तुम नैनोमीटर में मैं कैलकुलेट करता हूँ तो शॉर्टकट तरीका है, एच सी का जो वैल्यू होता है वो बारह नंबर चार सौ चालीस इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है नैनोमीटर में, लैम्डा इतना नैनोमीटर में जो एच सी का प्रोडक्ट होता है, क्योंकि ये पूरी वैल्यू कांस्टेंट है। तो जब यहाँ पे लैम्डा रखोगे तो यहाँ तुम रखोगे तो बारह नंबर चार सौ चालीस यहाँ से इलेक्ट्रॉन वोल्ट और नैनोमीटर में, और डिवाइड कर दोगे यहाँ से energy E, energy E fifteen into ten की पावर थ्री यहाँ से इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट इलेक्ट्रॉन वोल्ट से और इससे इसको काटोगे तो 82.66 लगभग आ जाएगा, मतलब कुल मिला के आ जाएगा 82.82, 82 पॉइंट यहाँ से 3 आ जाएगा। समझ में समझ में आ रहा? तो 82 राउंड अप करोगे तो ये, अब इस पॉइंट को इधर लाओगे तो ये आ जाएगा 0.08 और 2 को राउंड अप करने पे सिक्स है ना, ये सॉरी सिक्स है, तो ये राउंड अप करने पे अप्रॉक्सीमेटली थ्री और यहाँ से नैनोमीटर ये, ठीक है ना, समझ में आ रहा कुछ? तो ये फाइनली मेरे कैलकुलेशन में आ गया। अब जो एक्स रे है, एक्स रे यहाँ से स्पेक्ट्रम को देखो, जो एक्स रे होती है, एक्स रेज है, उसकी जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव स्पेक्ट्रम रीजन है, जो एक्स रे है वो यहाँ से यहाँ तक स्टार्ट हुई, this is the X ray region, getting you. तो यहाँ पे तुम्हें पता चला कि एक्स रे की जो है वो एक्स रे 0.01 से टू 10 की पावर लगभग यहाँ से 10 की पावर आ, देखो यहाँ से 0.01 आ, ये वाली जो रीजन है टू के आसपास 10 की पावर माइनस थ्री के आसपास इस रीजन में 10 नैनोमीटर से लेके 10 की पावर माइनस टू और थ्री के आसपास इस रीजन में लाई करती है। तो लगभग ये ये वाली जो वैल्यू है, ये वाली वैल्यू तो वो एक्स वाली रीजन में लाई कर रही है, तो एक्स रीजन यही है। तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होगा इन जनरल ये जो वैल्यू होती है वन नैनोमीटर से वन नैनोमीटर से इन जनरल टेन की पावर माइनस थ्री भी कुछ लोग लेते हैं, तो ये ये वाली जो वैल्यू है अप्रॉक्सीमेटली जो है तुम देख रहे हो यहाँ से इस रीजन में लाई कर रही है, तो कुल मिला के अपना एक्सरे ऑप्शन सही है, ये वाली गलत है, ठीक है ना।